नमस्ते दोस्तों, मैं शालिनी, मेरी Saral Aur Saras Rasoi में आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, ऑल बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ व्रत वाले लड्डू। नवरात्रि आ रही है और जो लोग नौ दिन का व्रत करते हैं वो इस लड्डू को पहले ही बना करके रख सकते हैं और जब भी व्रत के दिनों में कुछ मीठा खाने का मन करे या कुछ कम ऑयली खाने का मन करे तो वो इसे आराम से खा सकते हैं। ये बहुत ही पौष्टिक लड्डू होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक पैन को मीडियम फ्लेम पे चढ़ा दिया है। उसमें मैंने एक टीस्पून desi ghee डाल दिया है। हम इसी एक टीस्पून desi ghee में ही अपने सारे लड्डू को बनाएँगे और जब घी थोड़ा सा गर्म हो गया है तो मैंने एक कप इसमें मूंगफली का दाना डाल दिया है और उसको हम मीडियम फ्लेम पे ही अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। हमारी मूंगफली अच्छे से भुन गई है, हम इसे निकाल देंगे। मूंगफली निकालने के बाद जो इसमें थोड़ा सा ऑयल बचा है, इसी में मैंने चार पांच अखरोट डाल दिए हैं और आठ दस मैंने इसमें बादाम डाल दिए हैं और इनको भी इसी ऑयल में अच्छे से भून लिया है। फ्लेम को लो ही रखा है। दोस्तों, आप ड्राई फ्रूट की मात्रा अपने हिसाब से ले सकते हैं और इनको भी मैंने भून लिया है, इसे भी हम निकाल देंगे। अब मैंने उसी पैन में एक कप मखाना डाल दिया है। मखाने को लास्ट में ही डालें, नहीं तो मखाने शुरू में ही सारे तेल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और इनको भी मैंने अच्छे से भून लिया है। अब उसी पैन में मैंने आधा कप ड्राई नारियल को घिस करके इसमें डाल दिया है। ड्राई नारियल को भूनने के लिए घी की कोई ज़रूरत नहीं होती है। मैंने बस लो फ्लेम पे इसको इसी तरीके से भून लिया है। अब हमारे सारे ड्राई फ्रूट भून करके तैयार हैं। हम इन्हें मिक्सी के जार में डाल करके इसको दरदरा पीस लेंगे। मैंने इसे एक बोल में निकाल दिया है और ये दरदरा सा मिक्सचर हमारा बन करके तैयार हो गया है। अब हम इसके लिए गुड़ का सिरप बनाएंगे। मैंने उसी पैन में एक कप और वन फोर्थ कप इसमें मैंने गुड़ को छोटा-छोटा काट कर डाल दिया है। आप गुड़ की मात्रा थोड़ी सी कम भी कर सकते हैं। फिर मैंने पाँच छः खजूर के बीज निकाल करके उसको भी इसमें डाल दिया है और एकदम लो फ्लेम पे हमें बस इसे गलने तक केवल पकाना है। हमें इसमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है। मैंने इसमें एक टीस्पून पानी डाल दिया है। हमें ध्यान ये रखना है कि यहाँ पर हम पानी सिर्फ एक टीस्पून ही डालेंगे। पानी की मात्रा ज़्यादा बिल्कुल नहीं करना है और ना ही हमें इसे बहुत ज़्यादा देर पकाना है। सिर्फ हमें इसे इतने देर तक पकाना है कि ये दोनों चीज़ें थोड़ी सी आपस में मिक्स हो जाएं। अब हमारा ये गुड़ का सिरप बन करके तैयार हो गया है। अब मैं इसे जो हमने मूंगफली को जो पीस करके रखा था उसमें मैं इस सिरप को डाल दूंगी। गरम-गरम ही हम इसको इस मूंगफली वाले मिक्सचर में डाल देंगे।
और इसको डालने के बाद हम अच्छे तरीके से इसको मिला लेंगे। ये बहुत गर्म होते हैं, इसलिए इसे चम्मच से ही मिलाएं। फिर मैंने इसमें हाफ टी स्पून हरी इलायची का पाउडर डाल दिया है और इनको भी अच्छे तरीके से मैंने मिला लिया है। दोस्तों, हाफ एक टीस्पून घी के बाद मैंने इसमें बिल्कुल भी घी नहीं डाला है। अब मैं इसे केवल हाथ में मैंने पानी लगा लिया है और हाथ में पानी लगा करके हम इसका लड्डू बनाएंगे और ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। हमने चूँकि गुड़ को बहुत ज़्यादा नहीं पकाया, इसलिए हमारे ये लड्डू बिल्कुल सॉफ्ट बनते हैं। अगर हम गुड़ को ज़्यादा पका देंगे तो लड्डू हमारे हार्ड हो जाएंगे। और देखिए हमारा बढ़िया सा लड्डू बन करके तैयार हो गया है। मैंने सारे लड्डू इसी तरीके से बना लिए हैं। जब भी आप लड्डू को बनाएं तो हाथ में पानी ज़रूर लगाएं। मैंने सारे लड्डू बना करके तैयार कर लिए हैं और देखिए ये कितना सॉफ्ट लड्डू और बढ़िया लड्डू बन करके बिल्कुल तैयार हुआ है। और ये बहुत ही एनर्जी देते हैं। जब भी आप लो फील करें तो आप इसे खा सकते हैं। मैंने थोड़े से काजू से इसको सजा दिया है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, share करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।